महाविकास अघाड़ी गठबंधन को लेकर पवार का बड़ा बयान। महाराष्ट्र में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस के बीच वाले अघाड़ी गठबंधन के भविष्य पर संकट दिख रहा है। संसदीय राजनीति में चौवन साल से सक्रिय शरद पवार ने महाविकास अघाड़ी गठबंधन को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि कल महाराष्ट्र में अघाड़ी होगी या नहीं, इसका नहीं पता, लेकिन इसके बाद राजनीतिक गलियारे में चर्चा शुरू हो गई है। जी हाँ, आपको बता दें कि महाराष्ट्र में राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी, शिवसेना और कांग्रेस के बीच वाले अघाड़ी गठबंधन के भविष्य पर संकट दिख रहा है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख शरद पवार ने अमरावती में कहा है कि हम आज इस अघाड़ी का हिस्सा हैं, कल हम साथ में काम करेंगे या नहीं, हमारी इच्छा से क्या होता है। आगे उन्होंने कहा कि विधानसभा और लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, आगे अघाड़ी रहेगी या नहीं, इस पर कोई चर्चा नहीं हुई है। उन्होंने सवालों के जवाब देते हुए कहा कि जब हमसे पूछा गया कि महाविकास अघाड़ी गठबंधन में एक साथ चुनाव लड़ेंगे तो उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, स्पष्ट नहीं है। सीट के बंटवारे को लेकर भी बात हुई है, उन्होंने कहा अभी चर्चा नहीं हुई है। पार्टियों के अपने अपने मुद्दे हैं, विषय हैं, ऐसे में हम कुछ भी नहीं कह सकते हैं कि हम 2024 का महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव एक साथ लड़ेंगे या नहीं। दोस्तों, इस पर आपकी क्या राय है, आप क्या लगता है आपको, कमेंट सेक्शन में बताएं। धन्यवाद।